नमस्कार, मैं एडवोकेट प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel RC LLB में।
साथियों, जब कोई भी व्यक्ति जो है कानूनी मामलों में फंसता है, यानी कि कोर्ट कचहरी के मामलों में फंसता है, तो उसे सबसे ज़्यादा डर रहता है वारंट जारी होने से कि यदि वारंट जारी हो गया या होके आपके पास पहुंचता है तो आपको गिरफ्तार होकर जेल जाना पड़ेगा। साथियों, अपने देश में नए कानून जो हैं एक जुलाई से लागू हुए हैं और उनके अनुसार वारंट क्या है या यह नए कानून में किस धारा के तहत समाप्त कराए जा सकते हैं या नए कानून में इसके बारे में क्या कहा गया है। दोस्तों, बात करेंगे वारंट के बारे में। तो वारंट जो है वह दो प्रकार के होते हैं, एक तो जमानती वारंट और दूसरा गैर जमानती वारंट। जो जमानती वारंट होता है उसमें आपको कोर्ट के सामने पेश होना होता है, इसके साथ ही एक एप्लीकेशन लगाकर आपको जमानत दे दी जाती है और वारंट को कैंसिल कर दिया जाता है कोर्ट द्वारा। साथियों, जो गैर जमानती वारंट होता है, एनबीडब्ल्यू होता है, उनमें आपको गिरफ्तारी होनी है और पुलिस द्वारा आपको गिरफ्तार करके 24 घंटे के अंदर कोर्ट में पेश करना पड़ता है। दोस्तों, BNSS यानी कि भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता के सेक्शन 72 के अंतर्गत कोर्ट द्वारा जारी किए जाते हैं जो वारंट होते हैं। साथियों, वारंट को जारी करने का और वारंट को ख़त्म करने का प्रावधान भी सेक्शन 72 में दिया गया है, यानी कि कोर्ट वारंट जारी करेगी तो सेक्शन 72 के अंतर्गत और इसे निरस्त भी करेगी तो सेक्शन 72 के अंतर्गत, जो कि BNSS के अंतर्गत सेक्शन आता है। आइए देख लेते हैं कि सेक्शन 72 क्या कहता है। दोस्तों, यह बताता है कि गिरफ्तारी वारंट का प्रारूप और उसकी अवधि के बारे में कि इस संहिता के अधीन न्यायालय द्वारा जो वारंट जारी होगा वह लिखित में होगा और इसे जारी करने वाले कोर्ट के पीठासीन अधिकारी के हस्ताक्षर और जो कोर्ट होगी उसकी मोहर लगी होगी। दोस्तों, सेक्शन 72 का पहला पार्ट बताता है कि वारंट कैसा होता है। दोस्तों, सेक्शन 72 का दूसरा पार्ट में बताया गया है कि कोई भी वारंट जब तक प्रभाव में रहेगा, जब तक जिस कोर्ट द्वारा जारी किया गया है वह निरस्त ना करे। यानी कि दूसरा पार्ट कहता है कि जिस कोर्ट द्वारा जारी किया गया है वह ही इसे समाप्त करेगा या केस ही समाप्त हो जाए तब वह समाप्त होगा। तो साथियों, कोई भी वारंट यदि आपके पास आता है तो हमेशा ध्यान रखना चाहिए, देखना चाहिए कि यह वारंट सही है या जमानती है या गैर जमानती है, और उस पर जारी करने वाली कोर्ट या पीठासीन अधिकारी के साइन होने भी चाहिए और इस सभी को ज़रूर चेक करें। साथियों, कोई भी पेपर जब आपके घर आता है कोई भी अधिकारी लेकर, तो आप उसे देख सकते हैं और यदि यह जमानती वारंट है तो गिरफ्तारी नहीं होगी और गैर जमानती वारंट है तो बचकर रहिए और अपने वकील साहब के माध्यम से उसे निरस्त कराइए। साथियों, वारंट जारी भी सेक्शन 72 के अंतर्गत हुआ है और वह समाप्त भी भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता के सेक्शन 72 के अंतर्गत ही होगा। तो उम्मीद करता हूँ आज की जानकारी आपको स्पष्ट व समझ आई होगी और हम सभी ने जाना कि वारंट के लिए नए कानूनों में क्या प्रावधान दिए गए हैं या क्या प्रावधानों में कोई बदलाव हुआ है, इस सभी को सही से समझा। यदि वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा।